विधूत के समान, वो कबीर सहाब विधूत के समान करीडा करता हुआ, यानि लिला करता हुआ है, विधूत के समान, जैसे बिजली छन्मा आ जाती है, पलक जबगते हैं, वरणिये पुर्सों को, सरेष्ट आत्माओं को, अच्छी भगतों को पराप्त होता है, ये 26 में, आग प्रेम की वे सेकड़ों धाराएं, इस कारत कुछ और बनता है, जो परमातमा वाणी आकर बोलता है, ग्यान देता है, वो बहुत अच्छा लाब कराती हैं, उनसे बहुत अच्छा निरने होता है, फिर भी, प्रेम की वे सेकड़ों धाराएं, जो नाना रूप में सतीती को वे परमातमा को प्राप्त होती हैं, परकास पुंज परमातमा को, परकास पुंज यानि उस तेजों में भगवान को, जैसे सुरिय एक परकास पुंज है, तो उसको निराकार कैसे कह देंगे परकास पुंज को, तो ऐसे उ परमातमा तेजों में उनका एक तत्व से बना हु परकास तत्व से परकास पुंज परमात्मा को विधी वर्तियां विशे करती हैं जो परमात्मा धू लोक के और तीसरे परष्ट पर विराजमान है अपने अत्मा वो परमात्मा किसी एक सथान पर रहे रहा है विराजमान है एक देशिये है साकार है अब इन्होंने थोड़ी सी एक अड़ंगा डा रख्या है बीच मा और दिखाते हैं आपको रगवेद मंदर नमबर 9 और सुक्त नमबर चानवे का रगवेद मंदर नमबर 9 सुक्त नमबर 96 चानवे के मंतर नमबर 18 आप्टारा हम दिखाते हैं क्योंकि अब विसे दूसरा चल रहा है इसको बाद में दिखाएंगे यहां पर 16 में सलोक में तो यह पूछा है 16 मंदल नमबर 9 16 में के मंतर 16 यह पूछा कि परमातमन आप सरोपरी रहसे सरिष्ट जो आपका नाम है तुम्हारी संग्यानी यह नाम नाम सब्द है संस्कृत में नाम है यह आप उसका ग्यान कराएं तो उसका ग्यान यह नीच से बता रख्या है वो कवीर देव है यह कवी यह कवीर जो है यह कवीर देव है और यह कवीर गिर्भी यानि कवीर वानी दवारा कवीर गिर्भी इन्होंने इस कारश कर रख्या है कवी कारश कर दिया कवी लोग और गिर्ब बीकार से लिख दिया वाणी दोवारा हम इसको सीधा है ले ले लें कवीर वाणी दोवारा कवीर वाणी दोवारा इसको हम कवीर लिख दें और वाणी दोवारा कवीर वाणी दोवारा हम अजेसी वासाम वो कवीर वाणी दोवारा अपना ग्यान उचारन करता है जिस कारण से वो कवी की उपादी भी पराप्त करता है या आगे देखो ये देखो वो रिसी मना ये रिसी कर सवरसा सवरसा सैंसरनी थै अजारों बाणी पद्वी कवी नाम तिर्टियम धाम महीसे सिस संत सोम विराजमानू राजती सतुप इस कारण क्या है इनोंने यहां गल्ट किया है थोड़ा उसको ठीक करने के लिए रगवेद मंदल नमबर नौ सुक्त नमबर ये च्छानू है अब वापस छासी पर चलेंगे फिर हम इसको करके ये अनवाद चल रहा है मंतर नमबर ठारा का ये आपको अठारा मंतर दिखाया ये अठारा का अनुवाद इनोंने यहां किया है ये वही अठारा है यहां से सोम कारत होता अमर परमात्मा सोम कारत चंदर्मा भी होता है चंदर्मा जैसा परकासित और सीतल भगवान लेकिन इसी यहां सो मकारत है अमर परमात्मा पालन की इच्छा करता हुआ गीता जी दैयन नमर पंदरा के सलोक नमर 17 मका है कि उत्तम पुर्शेतो अन्य परमात्मा है ती उदारते ये लोग तरम आवी से भी बरती अवे इस वरे वो सब की धारन पोशन करता है वो परमात्मा पालन की इच्छा करता हुआ जो महान परमात्मा सबसे सर्वसक्तिमान परमात्मा तर्तियम धाम तर्तियम धाम इन लिक अरवाद किया है देवियान और पित्रान इन दोनों से पर्थक तीसरा जो मुक्ति धाम है उसमे विराजम संस्कर सही बतारी, विराजमान जो ग्यान योगी अरे महिमा परमातमागी चलिज़ जो ग्यान योगी लिख दिया है उसको परकास करने वाला है पर बात भी है यहाँ इनों ने सच्चाई को छुपा जिया कि वो परमातमा तीसरे दहाम में विराज मान है इतना है लिखना था यहाँ इनके दानन जाड़ी थूरी यादागी के दानन तैनुक है किता एक देस में रहता को नहीं यहाँ उनके इस अन्वाद करता के जो पहले तो ठीक लिखा अच्छा सीमत है अब इनके यादागी के वो तो दानन यादागी इनके महरिशी दानन के वो तो सत्तार परकासम कहता है कि परमातमा निराकार है वो किसी एक सत्तान पर नहीं रहता एक देसी नहीं है वो तो सर्व कणकण में है निराकार है इनकवा बात या दागी तो यहां अडंगा कर दिया अब उसको सेट करने के लिए क्योंकि आप जी अब बुद्यमान हो एक इदर मध्या परदेश से मध्या परदेश से एक भगताया किसी से वो कहने लगए थी हमने आपका सचसंग टीवी पर देखा सुना हम इंदू होते वê कुरान सरीफयाई बाइबल लाए है खरीद कहे और हमारा काफी बगत इक्ठे हो जाते हैं तरह है रहे रामान देखा करते हैं टाइम काट दिया करते हैं न्यों बैठ जाते हैं सेट बेद ले इनी के नवाद किये वे और गीता जी देखी सारा एक के अक्सर मिला है अमने तो पुन्यातमा हो अब ये दास जो आपको बता रहा है तो ये आप यहां मेरे बतान में को नहीं सारो क्यों कि यो ग्यान इतना ग्यान ठोक दिया हमारे अंदर है विश्वास नहोता है क ग्रुजी माराजी दिखा रहे हैं या यह सचा पाओगा फिर वो सचा पाओए है क्योंकि सचा ही है और अच्छा है कि आप मिलाओ अगर हो सके तो जल्दी विश्वास हो फिर नहीं बहुत है जी उस दिन के बाद पूरे के पूरे विक्ती सुनो जाते हैं सारा काम छोड़ है हम तो अग्यानन देर अंदकार में गणे बटक रहे थे तो अब हम प्रमात्मा को पैचानेंगे ये बिचली पीड़ी आगी अब इस बिचली पीड़ी में कोई कितना ही भी बगवान के मारग में रोड़ा अनान की चेश्टा कर लियो ये रुके को नहीं इस बगवान के मारग में और इस सत संदेश में जो बाधा करेगा वो ऐसा है जैसे अंदागधा रेल की पट्रीप है खड़ा हो करके और रेल को ही अवरोद करने की चेश्टा कर रहा हो एक अंदागधा खड़ा था रेल की पट्रीप है आब उदर से ट्रेन आगी और उसने काफी दूर से गड़ गड़ की आवाज सुनी उसने सोचा तुझे कोई डिश्ट्रिप करने आ रहा है तो उसने दो जिदर से उसको आहट आ रही थी कि इदर से कोई गती हो रही है उदर दोनों पैर कर लिये पिछले कि इसको आने दे मेरे रास्ते को कुन छेड़ता है यहां मैं खड़ा हूँ जहां पर और इसको उसने दोनों दलती पिना लिया अर ला गया नू पेर करना जब निक टा लिया तो दोनों ला तुमारी रेल के उठा गए पटे के दिया टुकड़े टुकड़े होगे उसके. तो ऐसे अंधे गधों का यही हर्स होता है जैसे एरनेक्स शपू थान दागदा, रावन थान दागदा, कंस थान दागदा, बीच में खड़ा हो अगवान के मारग को बादा करें. तो आज जो इस मारग में बादा करेंगे वो उसी काटेगरी के होंगे. अब आप जी को फिर रेगवेद मंडल नमबर नो, सुक्त नमबर च्छासी फिर जिखाते हैं, यह देखिए का, रेगवेद मंडल नमबर नो, और सुक्त नमबर च्छासी, आपने यह 26 नमबर पड़ लिया, 27 में हम आगए थे, तो इसमें यह परसन आया था, कि जो परमात इसमूल संस्कृत तो सही है, लेकिन इन कहिदान याद आगए फिर, वहां लुखादिया वो ग्यान योगी जो, अब रेगवेद मंडल नमबर नो, सुक्त नमबर 96, च्छानुएं के मंतर नमबर ठारा में, मूल संस्कृत में तो सही लिखा वेदों में तो, कि वो परमातम तीसरे धाम में विराजमान है, सब के पालन की इच्छा करता हूँ परमातमा तीसरे धाम में विराजमान है, और वहां से फिर गती करकाता है नीचे, जब नीचे गती करकाता है तो अपने अमर्त ग्यान को, तत्व ग्यान को, अपनी बुखारविन से, अपने मुख से, अम परसिद कवी भी होता है, माना जाता है, अब कवीर देव जी परमेश्वर जी को हम एक कवी कहा करते थे, परसिद कवीयों में से हमारी पुस्त को में जो विद्यालेम जो पुस्त के हम पढ़ते थे, उन में भी कवीयों में से उनका विसे सथान होता था, और वेद भी ये कहत अपने ग्यान को लोकोकतियों के मादम से, सलोकों, दोहों के मादम से, चौपाईयों के मादम से, यानि वो पज़ भाग में बोलने से कवी भी परसिद हो जाता है, लेकिन वो होता है बगवान। अब नुम में जाएका छाशीव में सलोक में सफ़ष्ट हो गया, कि वो परमातमा तीशरे धाम में विराजमान है, एक देशी है, हमने ये शिद्ध करना यहां पर, और आगे देखा, फिर उक करता क्या है, रेगवेद मंदल नमबर बी-ासी के, एक, दो, तीन में सफ़ष्ट कर दिया, रेगवेद मंदल नमबर 9 के ही, सुक्त नमबर 82 में, बी-ासी में, और नीचे है, ये मंतल नमबर 1, नवा मंदल और 21, seconds, इक आसी, वा सुक्त है, समाथ हो आ, ऊपर इकासी मां समाथ हो आ, ये बी-ासी मां परार हो गया, तो यहां इसके पर्थम मंतर में है, जो सर्वो उत्पादक प्रमात्मा प्रभू यानि जो सब की उत्पत्ती करने वाला प्रमात्मा है परकास रूप सद्गुनों की विरिष्टी करने वाला पापों के हरन करने वाला पापनास करने वाला है वह है राजेव राजा के समान राजेव राजा की तरह राजा के लिया देखिए राजा के समान दरसनिय है राजा के समान दरसनिय है देखने योगे है साकार है और वहे परत्वी आदी लोक लोकांतरों के चारों और सब्दे मान हो रहा है यानि उसकी सक्ती भी चारों और विद्मान है वहे वर्णिये पुरसों को सरेष्ट पुरस को सरेष्ट भगत को अच्छी आत्मा को जो दर्ड भगत है उसको पवीतर करता हुआ प्राप्त होता है यानि उसको आकर मिलता है कैसे मिलता है जीस परकार आकासिय बिजली विधुत सन्हे ले सत्थानों को आधार बना कर प्राप्त होता है कितनी प्यारी डेफिनेशन दी है पुर्णात्मा उस वागए आपको ये सत्संदेश मिल रहा है और इसके बिना ये मनुस जीवन विर्थ है अब इसमें सपष्ट किया है कि वो प्राप्तमा अपनी अच्छी आत्माओं को जो दर्ड भक्त होते हैं उनको आकर मिलता है कहां से उस सत्लोक से चलकर गती करके आता है चले मान होकर चलाए मान होकर के और कैसे मिलता है जैसे पहले क्या होता था अब भी वही थी तह वही है पहले कासी के आम बेले थाड़ी होया करती है गाम्मा में गरों में और वर्सा हो जाती अचानक वर्सा आ जाती तो थाड़ी बेले ऐसे जूठे सुचे बाहर भी आंगण में रखे रहते थे तो हमारी दादी जी विशेश रूप से भाग कर जाती